दोस्तों, आप इस वीडियो को प्ले करने से पहले टाइटल और थंबनेल को देख लिया होगा, पढ़ लिया होगा, जहां पे साफ-साफ आप समझ गए होंगे कि शायद इस वीडियो से आपको हेल्प होने वाला है। तो दोस्तों देखिए, आप जिस वीडियो को प्ले किए हैं, जिस वीडियो को आप देख रहे हैं, ये आपके लिए 100% सही वीडियो है, सटीक वीडियो है। इस वीडियो से आपको 100% हेल्प होगा, ये मेरा गारंटी है। देखिए यहाँ पे देख रहे हैं फ़ोन इस तरह से लॉक है, आप भी इस तरह से, आपका भी फ़ोन लॉक हो गया होगा इस तरह से, तो आप इस वीडियो को देख रहे हैं, प्ले किए होंगे। तो चलिए, अगर ये सोच के आप प्ले किए हैं तो इसके लिए थैंक यू सो मच। यहाँ पे देख रहे हैं ये फ़ोन लॉक है। जब भी आपका फ़ोन लॉक हो जाए, आपको दो तीन बातों को हमेशा माइंड में सेट कर लेना है। पहला, पहला, अ, पहला बात क्या है कि जब भी आपका फ़ोन लॉक हो जाए तो आपको बार-बार पैटर्न ड्रॉ नहीं करना है। जी हाँ, बहुत सारे लोग क्या करते हैं, बार-बार पैटर्न ड्रॉ करते हैं और इतना टाइम्स वो ड्रॉ करते हैं कि वो अपने फ़ोन को लॉक वाला कंडीशन में कन्वर्ट कर लेते हैं। यहाँ पे टाइम शो होना शुरू हो जाता है। तो ये गलती आप नहीं दोहराइए। दूसरा, दूसरा ये है कि जो हम बता रहे हैं इस वीडियो में, जो ट्रिक बता रहे हैं, वही ट्रिक को आप अपने फ़ोन में सेम टू सेम अप्लाई कीजिए, आपका फ़ोन अनलॉक हो जाएगा। देख रहे हैं ये मेन स्क्रीन है, देख रहे हैं ये मेन स्क्रीन को मैंने इस तरह से स्वैप किया। जैसे ही स्वैप किया तो यहाँ पे इस तरह से पेज ओपन हो गया, जो यहाँ पे पैटर्न लॉक मांग रहा है। तो आपको एक ही ऑप्शन सर्च करना है जिसका नाम है इमरजेंसी कॉल। ये रहा, मैंने क्लिक किया। जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे एक पेज ओपन हो जाएगा। देख रहे हैं इमरजेंसी कॉल्स ओनली का पेज, देख रहे हैं। अब आपको यहाँ पे क्या करना है, ये कोड इंटर करना है। ये देखिएगा स्टार हैज एट डबल नाइन और हैज हैज प्रेस करके आप चल जाइए मास्टर पेज में, जिसको बोलते हैं इंजीनियर मोड भी। अब यहाँ पे क्या करना है, सॉफ्टवेयर वर्जन आपको सर्च करना होगा। जैसे ही मिल जाएगा आपको क्लिक करके आपके फ़ोन में जो एंड्रॉयड वर्जन है उसको पहले आप क्रॉस चेक कीजिए कि आपके फ़ोन में एंड्रॉयड वर्जन कौन सा है। फिलहाल मेरे हाथ में जो हैंडसेट है इसमें एंड्रॉयड वर्जन 11 है। जब 11 मिलेगा तो उसके जस्ट नीचे एक बेस बैंड वर्जन मिलेगा और बेस बैंड वर्जन पे आपको 11 टाइम्स क्लिक करना है, यानी कि जितना एंड्रॉयड वर्जन रहेगा उतना ही टाइम्स आपको क्लिक करना है। अगर आपको आपके हैंडसेट में अगर एंड्रॉयड वर्जन 8 है, 9 है, 10 है या फिर 12 हो, यानी जितना सीरीज रहेगा आपको उतना ही बार यहाँ पे क्लिक करना इस तरह से 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 एंड 11, 11 टाइम्स क्लिक कर दिया। 11 टाइम्स क्लिक करने के बाद अब आ जाइएगा नीचे में फैक्ट्री वर्जन मिलेगा, देख रहे हैं फैक्ट्री वर्जन। अब यहाँ पे क्या करना है, लास्ट का देखना है कितना जीरो, देख रहे हैं लास्ट का 1 2 3 4 0 है, देख रहे हैं 4 0 है। लास्ट, लास्ट का आपका फैक्ट्री वर्जन में जितना जीरो रहेगा आपको उतना ही टाइम्स इस तरह से क्लिक करना है। 1 2 3 4, 4 टाइम्स यहाँ पे क्लिक किया मैंने। अगर आपका थ्री जीरो रहेगा तो यहाँ पे थ्री टाइम्स क्लिक कीजिएगा। जब ये स्टेप कंप्लीट हो जाएगा तो यहाँ से बैक हो जाइएगा। उसके बाद ऊपर से नंबर फोर पे दिए हुआ ऑप्शन है मैनुअल टेस्ट, इसको मैंने क्लिक किया। क्लिक जैसे ही करोगे तो यहाँ पे देख रहे असेंबली टेस्ट प्रोजेक्ट आ गया। तो सेकंड पेज है डिवाइस डबिंग, देख रहे डिवाइस डबिंग के पेज में जाने के बाद अब आपको क्या करना है, एम सेंसर मिलेगा। एम सेंसर को क्लिक कीजिएगा और यहाँ पे ये देखिएगा कि आपके फ़ोन में इस तरह से एक्स वाई जे जो सेंसर इस तरह से फास्ट मूव हो रहे कि नहीं हो रहे। जब हो रहे हैं तो अच्छी बात है। और यहाँ पे तीन सेकंड होल्ड करने के बाद इस पेज से इस तरह से बैक हो जाइएगा। बैक हो जाने के बाद जायरोस्कोप मिलेगा। ये देखिए जायरोस्कोप ये रहा, इसको मैंने क्लिक किया तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, देख रहे हैं चार ऑप्शन। आपको ऊपर से सेकंड ऑप्शन है जायरोस्कोप सेल्फ टेस्ट, पहले इसको क्लिक कीजिएगा और आपके फ़ोन में पहले टेस्टिंग होगा और टेस्टिंग के बाद ये देखना है कि पास या फेल है। अगर पास होता है तो अच्छी बात है, फेल होता है तो यहाँ से थोड़ा सा टेंशन है। यहाँ पे देख रहे हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे टेस्टिंग हुआ और टेस्टिंग के बाद यहाँ पे हमारा जायरोस्कोप सेंसर पास हो गया। जब इस तरह से पास मिलेगा तो यहाँ से बैक कीजिएगा। बैक होने के बाद ये देखिएगा, बैक हो जाने के बाद अब नीचे में मिलेगा जायरोस्कोप न्यूज डाटा, इसको क्लिक कीजिएगा और यहाँ पे इस तरह से मिलेगा, देख रहे हैं स्टार्ट, यहाँ पर स्टार्ट कर देना। जैसे ही स्टार्ट कीजिएगा तो यहाँ पे इस तरह से सेंटेंस चेंज हो जाएगा। उसके बाद यहाँ से बैक करना है। बैक करने के बाद इस पेज से बैक करना है। अब यहाँ पे क्या करना है फ्रेंड्स, आपको बता देते हैं कि आपके फ़ोन में एक सेंसर होता है, उसी सेंसर से pin, pattern, password, face lock, fingerprint, यानी कि किसी भी तरह का स्क्रीन लॉक ओपन होता है वो सेंसर। ये देखिए sensor self test and calibration, ये सेंसर है, इसको मैंने क्लिक किया। यहाँ पे देख रहे हैं operation not start, operation not start. यहाँ पे दो सेंसर है, हो सके आपके फ़ोन में तीन सेंसर हो, चार सेंसर हो, वो सभी को ऊपर से इस तरह से क्लिक कीजिएगा। जब इस तरह से क्लिक कीजिएगा तो एक सेंसर टेस्ट पास करके आना बहुत जरूरी है, जो इस तरह से आ जाएगा। देख रहे हैं ग्रीन कलर, वो भी ग्रीन कलर में। जब इस तरह से टेस्ट पास करके आएगा तो यहाँ से इस तरह से बैक करेंगे और इस तरह से स्लाइड करते हुए सबसे लास्ट में जाएगा, जाएंगे, एक अदर्स नाम का पेज मिलेगा। देख रहे हैं। अब यहाँ पे ये देखना है कि अगर मेन बोर्ड वर्जन मिलेगा तो थ्री टाइम्स, डेटाबेस वर्जन मिलेगा तो सेवन टाइम्स और फैक्ट्री वर्जन मिलेगा तो इलेवन टाइम्स आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे देख रहे हैं हमारे फ़ोन में डेटाबेस वर्जन है, हर फ़ोन में अलग-अलग होते हैं। तो यहाँ पे आपको सेवन टाइम्स क्लिक करना है इस तरह से, one two three four five six seven, seven times click करने के बाद ऊपर से सेकंड ऑप्शन है read write important lock test, इसको क्लिक कीजिएगा और यहाँ पे आपको कंफर्म कर देना, ओके कर देना है। जैसे ही ओके कीजिएगा इस तरह से रॉन्ग पासवर्ड आपके फ़ोन में रीसेट होना शुरू हो जाएगा। जब ये रॉन्ग पासवर्ड हट जाएगा तो यहाँ से, जी हाँ, यहाँ से दो सेकंड के बाद दो सेकंड के बाद आपको होम मेनू बटन को क्लिक करना है और चेक करना है कि आपका फ़ोन अनलॉक हुआ कि नहीं हुआ। फिलहाल देख रहे हैं हमारा फ़ोन अनलॉक तो हुआ ही, साथ में इस फ़ोन का डेटा भी बच गया। देख रहे हैं फ्रेंड्स, इस फ़ोन का सारा डेटा अवेलेबल है। तो फ्रेंड्स आप भी ट्राई कीजिए, आपका फ़ोन अनलॉक हो जाएगा। अगर नहीं होता है उस केस में आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट कीजिए। जैसे ही कमेंट करेंगे हमारी टीम 24 से 48 घंटे के अंदर में आपको सोल्यूशन दे देगी।